Hello, welcome to CIVIL SAPIENS connecting wisely with learners. तो आज के इस लेक्चर में हम लोग Ethics के बारे में पढ़ेंगे। Ethics क्या होता है, उसकी कंसेप्ट ऑफ Ethics क्या है, एंड हमें Ethics हमारी लाइफ लाइफ में क्यों ज़रूरी होता है, why do we need ethics in our life. So इन सब चीज़ों के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। Ethics एक ग्रीक वर्ड एथोस से डिराइव्ड होता है, जिसका मीनिंग है कस्टम और अ हैबिट। कोई भी पर्सन हो, किसी भी प्रोफेशन में हो या बिजनेस में हो या किसी भी गवर्नमेंट एंटरप्राइज या प्राइवेट एंटरप्राइज में वर्क कर रहा है या किसी इंस्टीट्यूशन में या किसी ऑर्गेनाइजेशन में वर्क कर रहा है, he has to follow a certain code of conduct और उसे कुछ डिसिप्लिन फॉलो करने होते हैं जो उसकी वो क्या सही और गलत कर रहा है, उसकी मॉरल ड्यूटी क्या क्या है, उसकी ऑब्लिगेशंस क्या क्या हैं, उन सारी चीज़ों को फुलफिल करता है, वही Ethics होता है। Ethics को बेसिकली तीन भाग में क्लासिफाई किया गया है। सबसे पहला है हमारा पर्सनल Ethics। तो नेम से ही क्लियर है कि पर्सनल मीन्स कि किसी इंडिविजुअल की, पर्टिकुलर इंडिविजुअल की लाइफ से रिलेटेड है, that ethics is called personal ethics. Next is accounting ethics. तो अकाउंटिंग Ethics वो जो कोड गाइड करता है प्रोफेशनल कंडक्ट ऑफ अकाउंटिंग को, उसी को हम लोग कहते हैं accounting ethics. And then we have professional ethics that gives a professional ethics की अगर बात करो तो प्रोफेशन से रिलेटेड है, यानी कि वहाँ पे जहाँ पे भी आप काम करते हो, आप किसी भी डेजिग्नेशन पे हो, किसी ओहदे पे हो, तो आपको एक कोड ऑफ कंडक्ट फॉलो करना होता है। सोसाइटी की आपसे कुछ एक्सपेक्टेशन होती है कि आप कुछ अच्छा करोगे उनके लिए, उनकी बेहतरी के लिए काम करोगे। एंड then आपके ऊपर सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, आपको कुछ बिहेवियर होना चाहिए लोगों के प्रति, यानी कि योर कॉर्पोरेट बिहेवियर, आपकी पब्लिक रिलेशन कैसी है, ये सारी चीज़ें भी मैटर करती हैं जब आप किसी डेजिग्नेशन पे या किसी ओहदे पे हो तो। तो ये हो गई Ethics के बारे में। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि why do we need ethics, ethics पढ़ने की ज़रूरत हमें क्यों है। तो Ethics पढ़ने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? आप कह सकते हो कि हमारी लाइफ में, हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नैतिकता का। आप किसी भी सर्कमस्टांसेस में हो, किसी भी सिचुएशन में हो, Ethics आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच बताता है। एक बैलेंस्ड माइंड से, एक रीजनेबल माइंड से आप किसी ओहदे पे हो तो आपको क्या डिसीजंस लेने हैं, कैसे बातचीत करनी है, कैसे लोगों के बीच में पेश आना है, इन सारी चीज़ों के बारे में Ethics बताता है। तो Ethics कहता है कि दुनिया में कुछ नैतिक और अनैतिक नहीं होता है, सिचुएशन के अकॉर्डिंग आपको एक्ट करना है और बिहेव करना है, और that also in the best way कि ह्यूमन बींग्स कैसे उस वक्त कैसे बेस्ट वे में एक्ट कर सकते हैं या बिहेव कर सकते हैं, जो कि अ लॉट मेजर पोर्शन को एक्सेप्टेबल होना चाहिए। तो इन्हीं सारी चीज़ों के बारे में Ethics बताता है। ये एक कोड और पॉलिसी है जो कि आपके बिहेवियर को गाइड करता है। Generally professional ethics legal obligations नहीं देता है, लेकिन कुछ प्रोफेशनल बॉडीज़ ने इसको मैंडेटरी बना दिया है। तो अगर आप Ethics को फॉलो करते हो, अगर आप एथिकल वे में एक्ट करते हो, बिहेव करते हो, तो ये कुछ आप किसी डेजिग्नेशन पे हो तो कुछ चीज़ों को अवॉइड की जा सकती है, उसे प्रिवेंट किया जा सकता है with the help of ethics. तो वो है कि आप अनफेयर प्रैक्टिसेस को, अनफेयर जो भी प्रैक्टिसेस हो रहे हैं उनको रोक सकते हो अगर आप अच्छे डेजिग्नेशन पे हो, if you are trying to protect it, prevent it कर सकते हो। आप एक अच्छा एनवायरनमेंट ऑफ ट्रस्ट क्रिएट कर सकते हो अगर आप अच्छे तरीके से बिहेव करोगे, एक्ट करोगे और आपकी जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको आप फुलफिल करोगे तो ऑब्वियस है कि एक एनवायरनमेंट ऑफ ट्रस्ट क्रिएट हो जाएगा। ऑनेस्टली फुलफिल करोगे कमिटमेंट को। आपने अगर कुछ अपने कंज्यूमर से या अपने कस्टमर से आपने कुछ कमिटमेंट किया है, अगर आप उसको फुलफिल कर रहे हो तो you know that trust का इन्वायरमेंट क्रिएट होता है और वैसे इन्वायरमेंट में सभी लोग काम करना पसंद करते हैं। अनएथिकल इलीगल प्रैक्टिसेस को भी रोकता है। किसी भी अनसर्टेनिटी को प्रोफेशनल बिहेवियर में अनसर्टेनिटी नहीं आती है, क्योंकि अगर आपको पता है कि इस तौर तरीके से काम होता रहेगा, आपका बिहेवियर या आपकी जो एक्शन के तौर तरीके पहले से डिसाइडेड रहते हैं कि आपको ऐसे ही करना होगा, तो फिर क्या होता है कि चीज़ें अनसर्टेन नहीं होती हैं। आपको पता होता है कि हाँ इस वे में आपको इस वे में एक्ट करना है, so you will take only a certain step और चीज़ें अनसर्टेन नहीं होंगी। इवन लॉयल्टी में आप लॉयल्टी को भी मेंटेन कर पाओगे अपने प्रोफेशन में, किसी भी करप्शन को रोक सकते हो आप, एज अ गाइडर वो कर सकते हो, गुड मैनेजमेंट कर सकते हो वहाँ पे। तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं आप किसी डेजिग्नेशन पे हो, क्योंकि आपकी एक्शन से, आपके बिहेवियर से बहुत सारी, बहुत सारे लोग जो आप सोसाइटी में हैं, आप किसी भी डेजिग्नेशन पे काम कर रहे हो तो वो अफेक्ट होंगे आपके डिसीजन से, और आपका डिसीजन जब किसी को अफेक्ट कर रहा है तो that has to be in a very particular and in a very good way affect करना चाहिए। अगर large majority of the population आपसे अफेक्ट हो रही है आपके डिसीजन से, अगर वो गलत तरीके से अफेक्ट कर रहा है तो that is going to be a very very difficult for the society. तो इसलिए आपको इन सारी चीज़ों को फॉलो करना होता है। Ethics मेनली इसलिए पढ़ाया जाता है ताकि आप एक प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच रखो और अच्छी तरीके से किसी भी प्रॉब्लम में आप अच्छे से रीजनेबल वे में एक्ट करो और चीज़ों को सॉर्ट आउट करो rather than creating a mess किसी भी सिचुएशन का। You just handle it in a very proper and a very efficient and a very smooth way. Thank you.